नमस्कार दोस्तों, मैं अपनी वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सब? दोस्तों ये बेल्ट है, देख रहे हैं आप, इसकी बेल्ट की बक्कल टूट गई है। मैं आज आपको बेल्ट की बक्कल किस तरह चेंज की जाती है मैं आपको दिखाऊंगा। देखिए प्योर लेदर की बेल्ट है, इसकी डिज़ाइन आप देख पा रहे हैं, बहुत ही सुंदर लग रही है। ये ओरिजिनल लेदर की बेल्ट है। थोड़ी कॉस्ट इसकी महंगी होती है, सुंदर दिखता है काफ़ी, ये टिकाऊ होता है, बहुत दिनों तक चलता है। इसका कलर आप देख पा रहे हैं, इसमें डिज़ाइन भी बनी हुई है, बीच में धागे की सिलाई की हुई है वाइट कलर की, जो कि काफ़ी इसको सुंदर बना रही है। ये वुडलैंड का प्रिंट किया हुआ है, आप देख पा रहे हैं कि इस पर वुडलैंड लिखा हुआ है। बहुत ही सुंदर बेल्ट लग रहा है, आप लगाएंगे तो काफ़ी सुंदर दिखेगा ये। मैं आपको बक्कल इसका दिखा रहा हूँ, कौन कौन से डिज़ाइन के बक्कल आते हैं। ये देखिए, इसमें ब्लैक कलर की पट्टी लगी हुई है। ये चीनी मिट्टी का बना हुआ होता है, बहुत ही सुंदर दिखता है। ये थोड़ा महंगा भी मिलता है, लेकिन इसकी डिज़ाइन और सुंदरता बहुत ही सुपर होती है, बहुत ही सुंदर दिखता है। ये सबसे सुंदर मार्केट में बक्कल अलग से मिलता है, ये ये बहुत ही सुंदर है। देखिए ये इसमें लग जाएगा, इसकी पट्टी निकाल करके कट करके निकाल देंगे और डायरेक्ट इसको बेल्ट की पट्टी जो लगी हुई है उसमें जो है कि सेट कर देंगे इसको, ठीक है। और दूसरा बक्कल देखिए, ये देखिए इसमें ये डायरेक्ट इसमें पट्टी उट्टी नहीं लगी है, ये भी सुंदर ही है, लेकिन उसकी अपेक्षा थोड़ी सुंदरता इसकी कम है, लेकिन ये भी अच्छा दिख रहा है। इसकी कास्ट थोड़ी कम होती है, ये थोड़ा कम महंगा होता है, इसे भी आप लगवा सकते हैं। आपको जो उपलब्ध हो, जो मिल जाए उसे आप लगवा सकते हैं। आपके मार्केट में जो मिल जाए उसे आप लगवा लीजिए, जो आपको पसंद आए। तो ये भी अच्छा, ये भी लग जाएगा, ये डायरेक्ट कट करके लग जाएगा आपके बेल्ट में, पट्टी निकाल करके। ये देखिए, ये भी एक डिज़ाइन का बक्कल होता है, इसकी डिज़ाइन दूसरी होती है, इसमें किल नहीं होती है, इसको डायरेक्ट सेट किया जाता है। यहाँ पे सेट कर देंगे इसको, खोल करके निकाल करके सिलाई करके, और इस तरह से इसको लगाया जाता है। ये थोड़ा चौड़ा है और ये बक्कल पतला है, तो इस तरह से इसमें जा नहीं रहा है। मैं आपको दिखाता हूँ, ऊपर से ये लग जाएगा तो इस तरह से इसके होल में पड़ जाएगा, थोड़ा चौड़ा रहेगा तो इसमें आ जाएगा आसानी से।
इस तरह से लग जाएगा। तो इस तरह से अगर इस तरह का बक्कल आप लगवाते हैं तो इसमें दाग नहीं पड़ती है, सिर्फ होल में ये लगता है और ऊपर से कोई दाग पड़ती नहीं है। ये देखिए, अगर जिस तरह से इस बेल्ट बक्कल को हम लगाते हैं तो जब हम इसको लगाते हैं तो काफ़ी समय तक, अब दो चार छः महीने यूज करते हैं, यहाँ पे दाग पड़ जाती है, बक्कल की दाग हो जाती है एक ही जगह लगाते लगाते। तो इस तरह से आप यदि उस बक्कल को लगवा लेते हैं तो इसमें दाग नहीं पड़ती है, लेकिन कोई बात नहीं है, इतनी जल्दी दाग नहीं पड़ती है, काफ़ी समय बाद ही दाग पड़ता है उसमें। तो आप कोई बक्कल लगवा सकते हैं जो उपलब्ध हो जाए। ये देखिए, ये तीसरा बक्कल देख लीजिए, ये भी अलग डिज़ाइन का है, ये भी थोड़ा पतला ही है, इसमें नहीं जाएगा ये। ये देखिए, देख पा रहे हैं आप, जा नहीं रहा है इसमें। तो ये बक्कल थोड़ा पतला है, चौड़े पट्टे के लिए नहीं है, चौड़े बेल्ट के लिए नहीं है, ये पतले बेल्ट के लिए है। इसमें देखिए यहाँ पे सेट करने की जगह दी हुई है, वहाँ पे सेट हो जाएगा। और देखिए ये घुमाने वाला है, ये दोनों तरफ के कलर के बक्कल पट्टी के लिए, बेल्ट के लिए है ये, ब्राउन कलर और एक तरफ ब्लैक कलर। जो भी बेल्ट दोनों तरफ पहनने वाला बना हुआ होता है उस बेल्ट के लिए ये होता है, अन्यथा एक कलर के बेल्ट में भी ये लगाया जा सकता है, नहीं तो यदि दो कलर का बेल्ट है तो और भी अच्छा है। ये बक्कल इस तरह से घूमता है दोनों तरफ, तो ये बेल्ट भी काफ़ी, बक्कल भी काफ़ी सुंदर दिख रहा है, दिख रहा है और आप इसे भी लगवा सकते हैं। मैं जो जो डिज़ाइन का बक्कल उपलब्ध होता है मैं सब डिज़ाइन आपको दिखा रहा हूँ कि किस किस तरह का बक्कल होता है और कैसे ये सेट हो जाता है। ये देखिए, ये इसको यच बक्कल बोलते हैं, दोनों तरफ होता है। इसमें पट्टी अलग से लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है बेल्ट में। बेल्ट लगाने के बाद बक्कल जब ऊपर से उसमें डालते हैं बेल्ट को तो उसको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये देख रहे हैं जिसमें वुडलैंड लिखा हुआ था, तो इसको निकाल देंगे, इस बक्कल को लगाएंगे तो ठीक है। यहाँ से खोल के इसको हम सेट कर देंगे, वो यच बक्कल होता है, ठीक है। इसको हम डायरेक्ट जो है कि ये देखिए लगाने वाला है इसको। अगर ये होल है पहले से जो जिसको हमने जिसमें से रिपीट खोली है, इस होल के आगे से थोड़ा सा बेल्ट को कट कर देंगे तो ये होल दिखाई नहीं देगा, छेद गायब हो जाएगा, बेल्ट छोटा कर देंगे तो। इस तरह से इसको यहाँ पे सेट कर देंगे और सेट करने के बाद बेल्ट को हम लगा लेंगे। ये बहुत ही आसान है, तुरंत ही लग जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इसे भी लगवा सकते हैं आप। आप देख पा रहे हैं, ये देखिए मैं इसको लगा के दिखाता हूँ।
ये देखिए, ये जब लग जाएगा तो कैसा दिखता है। लगाने के बाद यदि आप लगा लेंगे तो किस तरह से लगाएंगे इसको मैं दिखा रहा हूँ आपको लगा के। ये देखिए, ये लगने के बाद इस तरह से दिखेगा आपको। तो इस तरह से आपको ये बक्कल भी पसंद है तो ये बक्कल भी आप लगवा सकते हैं। ये भी अच्छा ही लग रहा है बक्कल, इसमें भी शाइनिंग आप देख पा रहे हैं, इसमें भी सुंदरता है। लेकिन जो बक्कल मैंने आपको पहले दिखाया था सबसे, वो बक्कल काफ़ी सुंदर और अट्रैक्टिव दिख रहा था, उसमें शाइनिंग और उसकी सुंदरता काफ़ी ज़्यादा थी। तो देखिए, अभी मैं दिखा रहा हूँ आपको। ये देखिए, ये भी एक बक्कल है, ये सिंगल बक्कल ये भी है। यहाँ भी सेट करने वाला दिया हुआ है, इसके साथ ही में लगाने वाला है। तो इसको भी यहाँ से डाल करके फिट कर दिया जाएगा। इसमें दबाने वाला है, ये दब गया और देखिए इस तरह से लग जाएगा ये। इसको इस तरह से आप लगा लेंगे, इसकी किल इसमें छेद में डाल करके और इसको आप पहन लेंगे। तो ये देखिए, ये भी सुंदर दिख रहा है, ये लग गया। देखिए इस तरह भी आप इसको लगा सकते हैं, इस तरह भी ये लग जाएगा। जिस तरह से दुकानदार आपको सेट करके जो उन सभी बक्कल दे, आप इसको यूज कर सकते हैं। आप अपने हिसाब से अपने पसंद से बक्कल लगवा सकते हैं, जो आपको पसंद हो वो बक्कल लगवाइए आप और अपने बेल्ट का यूज़ कीजिए और फुल पैसे का वसूल कीजिए। ये देखिए, ये भी एक बक्कल है। इसको जो बक्कल मैंने पहली बार दिखाया था वही बक्कल है, उसी डिज़ाइन का है, उसी क्वालिटी का है। तो इसकी पट्टी ब्राउन कलर की है, तो थोड़ा डिफरेंट है, नहीं तो हम इस पट्टी में भी इसको आसानी से लगा सकते हैं, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। इसका जिसमें ऊपर से बेल्ट को डाला जाता है उस पट्टी को लगा करके और सीधे रिपीट को जाम कर देंगे, हम इसमें टाइट कर देंगे, कस देंगे तो वो हो जाएगा। ये देखिए, इसका कलर डिफरेंट है, तो इस तरह से इसको हम नहीं लगा पाएंगे, इसको चेंज करना पड़ेगा। जो पुरानी वाली पट्टी है बेल्ट के साथ वाली, उसी पट्टी में इसको हम सेट कर देंगे, क्योंकि इसका कलर डिफरेंट है इस तरह, इसलिए हम इसको नहीं लगाएंगे, ठीक है। तो आप सेम कलर का लगवाएंगे तो अच्छा दिखेगा, नहीं तो इसका लुक ख़राब हो जाएगा। मैं इसको अभी दिखाऊंगा आपको लगा करके, इसी बक्कल को सेट करके मैं आपको दिखाऊंगा इस बेल्ट में। देख लीजिए आप किस तरह से इसको सेट करते हैं। देखिए, पहले मैंने इसको उस पट्टी को कट करके निकाल दिया और अभी इसमें की जो पट्टी है इसका धागा भी मैंने कट कर दिया। और कट करने के बाद जो धागा इसमें इसको निकाल देंगे ताकि ये फ्रेश हो जाए, नहीं तो उसमें सिलाई नहीं हो पाएगी और अच्छा दिखेगा भी नहीं, सुंदर भी नहीं लगेगा। तो इस तरह से इस धागों को निकाल लेंगे हम।
ये मशीन की सिलाई की हुई होती है। जो कंपनियां लेदर की बेल्ट बनाती हैं उनके पास मशीन होती है, वो बहुत ही हैवी होती है, आसानी से लेदर के बेल्ट में सिलाई कर सकती है वो। लेकिन ये नॉर्मल मशीनें सिलाई नहीं कर पाती हैं क्योंकि बहुत ही हार्ड और बहुत ही ये तगड़ा होता है बेल्ट, ठीक है। और नॉर्मल मशीनें तो सिलाई की तो बात छोड़िए, इसमें उसकी सुई जा भी नहीं पाएगी क्योंकि बहुत ही हार्ड होता है लेदर का बेल्ट। रेगजिन का बेल्ट होता तो उसमें सिलाई हो जाती, इटालियन लेदर जो होता है, जो डुप्लीकेट होता है, उसमें सिलाई हो जाती। ये देखिए मैं हाथ से सिलाई करके बता रहा हूँ आपको किस तरह से इसकी सिलाई कर सकते हैं। यदि दुकानदार के पास ऐसी व्यवस्था है तो वह खुद ब खुद इस तरह से सिलाई करके आपकी बक्कल को सेट कर देगा और आप यूज कर देंगे, कर लेंगे उसको, ठीक है। इस तरह से ये देखिए मैं आपको सिलाई करके बता दे रहा हूँ किस तरह से सिलाई हो जाएगी इसकी, तो ये लग जाएगा, ठीक है। मैं सिलाई, ये थोड़ी समस्या होती है इसको सिलने में क्योंकि हाथों से सिलना पड़ेगा इसको, तो पकड़ने में दिक्कत हो रही है, तो फिर भी मैं सिल के दिखा रहा हूँ आपको, बता रहा हूँ। क्योंकि ये मैं डायरेक्ट दूसरे जगह छेद नहीं कर सकता हूँ इसमें, जो आप देख रहे हैं सिलाई करने वाला औजार जो है उससे हम डायरेक्ट दूसरी जगह सिलाई नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ही हार्ड है, इसमें ये होल नहीं कर पाएगा। तो जो होल किया हुआ है कंपनी का पहले से, उसी होल में हम सिलाई कर लेंगे, जो आसानी से औजार घुस जाएगा, उसमें चला जाएगा। तो इस तरह से हम उसकी सिलाई उसी तरीके से कर लेंगे जिस तरीके से कंपनी ने किया था और पहले से होल उसका उपलब्ध है, उसी में हम इसकी सिलाई कर लेंगे। करने के बाद इसको हम सेट कर देंगे। हम सिलाई कर रहे हैं, आप देख पा रहे हैं। तो इस तरह से आप बक्कल को चेंज करवा के और यूज कर सकते हैं। और एक बात बता दें हम आपको कि इस तरह का बेल्ट आपके पास लेदर की हो, मान लीजिए इसमें का कलर यदि है तो नहीं पॉलिश हो पाता है तो आपको मजबूरी कि उसी तरह पहनना, लेकिन यदि आपके पास ऐसे कलर के बेल्ट है जो मार्केट में पॉलिश हो जाए तो आप उसको पॉलिश करवा लिया करिए, क्योंकि पॉलिश करवाने से बेल्ट में शाइनिंग आती है और उसका लाइफ जो है कि वो लॉन्ग होता है। लेदर की बेल्ट में पॉलिश करवाना ज़रूरी इसलिए होता है कि ये काफ़ी टिकाऊ होता है और काफ़ी लंबे समय तक चलता है। तो आप जब पॉलिश करवाते हैं तो उसकी शाइनिंग और लाइफ उसकी बढ़ जाती है। तो आप अपने लेदर की बेल्ट की पॉलिश ज़रूर करवा लिया करिए यदि उस कलर का आपका बेल्ट है।
तो ज़रूर पॉलिश करवाइए। देखिए सिलाई हो गई है, मैंने पट्टी की सिलाई कर दी। ये देखिए पहले जैसा दिखने लगा और लुक भी इसका सुंदर दिख रहा है। ये देखिए ये सेम टू सेम दिख रहा है, वो ब्लैक कलर की पट्टी लगी हुई है जो अभी मैंने इस पट्टी को सिल दिया तो ये सेम टू सेम हो गया है। अगर दूसरे कलर की पट्टी लगती तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता, ना आप इसको यूज कर पाते। इस तरह से पुरानी वाली पट्टी जो बेल्ट के साथ में थी उसको हमने निकाल करके इसकी सिलाई कर दी। ये देखिए ये पट्टी हमने ऊपर से लगा दी है जिसमें बेल्ट को पहनने के बाद डाल दिया जाता है। ठीक है, तो अभी मैं आपको पेंच कस के दिखा दूंगा, क्योंकि पेंच जो है कि अब कुछ करना नहीं, इसमें पेंच लगा देंगे आप तो आपका बेल्ट तैयार हो जाएगा। ठीक है, तो अभी मैं आपको पेंच दे कि कस के मैं बता दूंगा, कोई मुश्किल नहीं है पेंच कसना। जिस तरह से सिलाई हमने करके आपको बता दिया, देखिए सिलाई करने के बाद अच्छा लग रहा है, एकदम मालूम भी नहीं पड़ रहा है, कोई बुरा भी नहीं लग रहा है। कंपनी की सिलाई की हुई थी तो भी अच्छा ही लग रहा था, और हमने खुद की सिलाई कर दी तो अच्छा लग रहा है ये भी। अब इसको डाल लीजिए, इसकी डिज़ाइन वाला जो है रिपीट का उसको ऊपर कर दीजिए, और पेंच जो कसने वाली होती है उसको आप नीचे कर दीजिए, और इसके डायरेक्ट होल में उसके छेद में इस रिपीट को डाल दीजिए और पेचकस से इसको कस दीजिए। इसमें पेंच बनी हुई होती है जो टाइट हो जाती है, आप पेचकस से उसको कस देंगे तो ये टाइट हो जाएगा। जितना उसमें जगह है उतनी टाइट आप कर दीजिए उसको, ताकि वो हिले नहीं, इधर उधर न जाए। ये देखिए हमने इसको कस दिया है और एकदम ये तैयार हो गया है आपका बेल्ट। बक्कल लग के आप, आप इसको यूज कर लेंगे और एंजॉय करेंगे। आपके बेल्ट को तैयार होने के बाद आप इसका जो है कि इस्तेमाल करेंगे और अट्रैक्टिव और दिखेंगे आप इसको लगाने के बाद। ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है लगाने के बाद ही, काफ़ी बढ़िया बक्कल है ये, अच्छा लग रहा है, अच्छा भी दिख रहा है ये। ठीक है, तो इस तरह की आप लेदर की बेल्ट खरीद लें और आपका बक्कल टूट जाए तो आप बिल्कुल घबराएं नहीं, बिल्कुल परेशान ना हो कि हमारा बेल्ट अब ख़राब हो गया हम इसको फेंक देंगे तो पैसा भी नुकसान जाएगा, क्योंकि कभी-कभी बक्कल उसकी अच्छी नहीं होती है तो जल्दी टूट जाती है, दो महीने या चार महीने बाद ये टूट जाती है। देखिए ये देखिए ये दो कलर की पट्टी जो मैं आपको बता रहा हूँ, ब्राउन कलर की और ब्लैक कलर की, इस कलर का यदि आपका बेल्ट होगा तो ये आसानी से पॉलिश हो जाएगा। तो आप इस तरह का बेल्ट यदि ख़रीद के रखें तो आप पॉलिश करवा लिया करिए, क्योंकि पॉलिश करवाने से बेल्ट की लाइफ जो है कि काफ़ी बढ़ जाती है और उसमें शाइनिंग आ जाती है, और शाइनिंग आती है तो आपका बेल्ट और भी सुंदर दिखता है और भी अच्छा लगता है।
इस तरह से दोस्तों आपने मेरी वीडियो को पूरा देखा, आपने मुझे प्यार दिया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। ओके दोस्तों, thank you, bye bye.